Hello everyone, welcome back to my channel और मेरे चानल का नाम है वर्षा बीटी केयर आज मैं आप लोग साथ शेयर करने जा रही हूं बहुत ही ज़्यादा एफोरडेबल और लोग लास्टिंग लिप्स्टिक का स्वाचिस और रिव्यो तो प्लीज वीडियो के एंट तक जरूर देखेगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी साथ में जो बेल बटनाई से प्रेस कर दीजी ताकि मैं जब भी कोई निव वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपका सबसे पहले मिले और मैं ऐसी ही अमेजिंग वीडियो डेली अप्लोड करती हूं गाइस तो बने रहे हैं मेरे साथ दोस्तों तो चली देख लेते हैं और मैं यहां पर बात कर रही हूँ एडियस लिप्स्टिक की जी हाँ यह मुझे बहुत जादा एफोरेबल प्राइस पर मिल गई थी और अक्सर हम ऐसी ही लिप्स्टिक की तलाश में रहते हैं कि हमेकाश कोई लिप्स्टिक मिल जाए वो भी एफोरेबल प्राइस पर लोंग लास्टिक भी हो और एफोरेबल भी हो तो इन दोनों ही चीजां का कॉबिनेशन है यह सिफ एक EDS लिप्स्टिक तो ये दोनों lipstick मुझे बहुत ज़ाद affordable price पर मिल गई थी मैंने ये normal market से purchase की थी और online अगर आप purchase करना चाहते हैं तो link मैं नीचे description box में provide कर दूँगी तो आप एक बचक जरूर कर दीजेगा तो चलिए अब बात कर लेते हैं सबसे पहले इसकी price की तो मुझे ये मिल गई थी 60 रूपीज के price में जो की काफी affordable है और 60 रूपीज के price में इतनी जादा long lasting lipstick मैंने आज तक कभी नहीं देखी है शायद आपने देखी हो तो मुझे comment में जरूर बताइएगा तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसकी quantity की तो ये आपको मिलता है 8ML का product मिल जाता है और एक मेरे पास है ये maroon color का shade और एक है fuchsia pink कुछ और fuchsia pink का जो shade number है वो पता नहीं कहां गाएब हो गया और maroon color के जो shade है उस पे है 18 number है मेरा shade number जो है 18 है तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसकी packaging की तो packaging कुछ इस तरह से है जो maroon color का जो maroon color का जो shade आता है बहुत है golden color के lid के साथ और नीचे आप अपने transparent है आप देख सकते हैं इसका जो container है वो नीचे transparent है इसकी accordingly आप अपने color को चूस कर सकते हैं तो ये चीज मुझे बहुत अच्छी लगी है ये देखें दोनों ही lipstick में आप अपने colors को easily choose कर सकते हैं तो packaging इसकी काफी अच्छी है जो मेरे पास pink color का जो shade है इसकी lead आप देख सकते हैं silver color में है और काफी shiny भी है और जो maroon color का shade है इसकी जो lead है वो है golden color में तो packaging काफी अच्छी है एप्लिकेटर इसका काफी अच्छा है easily आप इसे hold कर सकते हैं control कर सकते हैं मैं आपको open करकर दिखाती हूँ तो आप देख सकते हैं नहीं बहुत ज़्यादा big है और नहीं बहुत ज़्यादा small applicator है तो medium है ये और काफी easily आप इसे apply कर सकते हैं अपने lips पर बात करते हैं इसके staying power की तो ये काफी long lasting है जी हाँ ये 10 से 12 घंटे तक आपके lips पर टिकी रहेगी इसे अगर office going है ये working moment है तो भी आप इसे easily dry कर सकते हैं regular basis पे भी आप इसे apply कर सकते हैं और ये बहुत ज़्यादा dry भी नहीं होती है सबसे अच्छी बात इस lipstick की मुझे ये लगती है और अभी आप देख सकते हैं मैंने ये liquid lipstick कभी तक apply नहीं की है तो मैं आपको इसे apply कर कर दिखाती हूँ और जब भी आप liquid lipstick को इस्तमाल करते हैं तो आप अपने lips को अच्छे से moisturize करना बिल्कुल न भूले और मैंने यहाँ पर lips को अच्छे से moisturize कर लिया है मैंने लिबाम लगा रख किया और चलिए मैं इसे अब लगा कर दिखाती हूँ तो यहाँ पर मैं सबसे पहले लगा ली हूँ maroon color lipstick और मैं इसलिए maroon color का जो shade है इसे अपने lips पर लगा दूँगी जब भी आप liquid lipstick को apply करें तो अच्छे से अपने lips को lip liner के help से फिल कर लिजिए ताकि जो आपका shade है वो अच्छा लगए और आप देख सकते हैं friends कितना pigmented है यह जो lip liner है यह जो shade है यह बहुत ज्यादा pigmented है अगर आप अपने normal market में इस lipstick को पता करने के लिए जाते हैं तो प्लीज यह lip liner के बारे में जुरूर पता कीजिए बहुत ज्यादा pigmented है और इसे आप एक lipstick के तरह भी लगा सकते हैं वैसे beginners के लिए यह बहुत अच्छी deal हो सकते हैं काफी pigmented है आप देख सकते हैं यह बहुत अच्छा शेड देती है और जल्दी से अपकी lips पे हट सी भी नहीं है तो यह है leaky lipstick और मेरा शेड नंबर है वह है 120 tomato तो इस शेड के बारे में जरूर पता कीजिए काफी pigmented हैं तो चलिए अब मैं अपने lipstick को एपलाई कर देख तो यह देखे मैं लगा ली है lipstick तो चलिए मैं दूसरी lipstick आपको एपलाई कर कर दिखाती हूँ तो मैं यहाँ पर ली का ही lip liner ले रही हूँ आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा pink color है यह भी तो यह देखे मेरे lip liner लगा लिया है पर आप देख सकते हैं बहुत ही beautiful pink color है और इसी आप daily में भी use कर सकते हैं तो यह देखे मैंने यह pink color भी apply कर लिया है और अगर अगर मेरे यह lipstick का review अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरी इस वीडियो को like कर दीजे मेरे चैनल को subscribe कर लिजे साथ में जो velvet नहीं से press कर दीजे ताकि आपको मेरी से भी वीडियो के notification सबसे पहले विले और friends आप मुझे follow कर सकते हैं Facebook और Instagram पे मैं मिलती हूँ और भी amazing सी वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाए कर दो